Yes students, we were doing worksheet 4 and we had done question number 1 and question number 2. So today we will do question number 3. और क्वेश्चन नंबर टू का बेटे एफ़ पार्ट दिया था मैंने आपको एज अ होमवर्क अपना आंसर एक बारी मैच कर लीजिए। आवर को चेंज करना है मिनट में। कितने आवर हैं? ट्वेल्व आवर्स तो ट्वेल्व को मल्टीप्लाई करेंगे सिक्सटी से। ओके और मैंने आपको एक इजीएस्ट मेथड बताया था ज़ीरो को इग्नोर कीजिए। ट्वेल्व का टेबल आपको आता है ट्वेल्व सिक्स जा सेवेंटी टू उसके बाद हमने ज़ीरो लगानी है। और मिनट का शॉर्ट आप लिख सकते हैं एम आई एन ओके ये अंडरस्टूड है कि मिनट है। शॉर्ट में लिख दिया हमने। चलिए now we will do question number three convert into minute बेटे, ये जो क्वेश्चन है कन्वर्ट इनटू मिनट इसमें आपको टू पार्ट गिवन है। एक तो अवर वाला पार्ट और दूसरा मिनट वाला पार्ट। जो मिनट वाला पार्ट है उसको तो हम चेंज नहीं करेंगे क्योंकि वो ऑलरेडी मिनट में है और आपको मिनट में ही तो कन्वर्ट करना है। तो आपने अवर वाले पार्ट को मिनट में चेंज करना है, इसको हम चेंज नहीं करेंगे। ओके? जब हम अवर वाले पार्ट को चेंज करेंगे मिनट में तो क्या करेंगे? टू को सिक्सटी से मल्टीप्लाई। और ये वाला पार्ट जो है बेटे, इसको ऐड कर देंगे हम, प्लस करना है। Two multiply by sixty plus fifteen. अब आपको पता है, ज़ीरो को इग्नोर कीजिए और टू का टेबल आपको आता है, ठीक है? तो टू सिक्स जा ट्वेल्व, तो हमने यहाँ पे ट्वेल्व लिखा और ज़ीरो फिर बाद में लगाई, ओके? फिर प्लस फिफ्टीन। इसका आपने ध्यान देना बेटे, पहले आप मल्टीप्लाई करेंगे, ऐसा नहीं करना कि सिक्सटी को पहले आपने फिफ्टीन में ऐड कर दिया और उसके बाद आप मल्टीप्लाई कर रहे हैं, ये गलत हो जाएगा, ठीक है? इसको तो हमने लास्ट में ऐड करना है, पहले आप इस इस वाले पार्ट को सॉल्व करेंगे टू मल्टीप्लाई बाय सिक्सटी वाले को। चलिए अब हम ऐड करते हैं वन ट्वेंटी और फिफ्टीन, ठीक है? तो zero plus five five, two plus one three और वन एज इट इज. और जो फाइव है बेटे वो वंस प्लेस के नीचे आएगा, जीरो के नीचे। वन जो है ये टेंस प्लेस का है तो ये यहाँ पर टू के नीचे आएगा, टेंस प्लेस के नीचे, ठीक है? वंस प्लेस के नीचे वंस प्लेस, टेंस प्लेस के नीचे tens place, so it become one thirty five minute. तो मिनट के लिए हमने लिख दिया M I N dot, okay.